मत्रप्रदेश के विदिशा में एक संथ के सपने के आधार पर ग्राम धर्गा में खुदाई का कारिक्रम किया गया। संथ का दावा था कि यहां खुदाई के दौरान हनुमान जी की लगबग दो से धाई फिट की प्रतिमा बहर निकलेगी। जिस संथ को यह सपना आया था वो संथ ओमकारेश्वर के बदाई जा रहे हैं। ओमकारेश्वर के संथ हरिदास त्यागी का यह दावा है कि लटेरी तहसील के ग्राम धर्गा में हनुमान जी की पाशान प्रतिमा जमीन में दबे होने का उनहीं सपना आज से लगबग 6 महीने पहले आया था। ग्राम धरका में हनुमान जी की प्रतिमा अस्थल की खुदाई इस्थानिय लोगों ने शुरू कर दी तो वह तो हम पूए है पिर खुदाई क्यों ने खुदाई करवाते हैं तो फिर इतना बिलम क्यों रहा है वह अब होगा है हम तो देख रहे हैं अभी सुबह बंद कर दिया किन लोगों ने बंद करा है यह प्रसाचन है आके नी के वो कौन है तैसीलदार है कि नाजसाप है कि पटबारी है कौन है रोको रोको तो कल चलू काम था अच्छा उन्होंने रुखवा दिये हाजी अब आप क्या चाहते हैं हम यह चाहिए कि उसका निर्मार होने चाहिए नहीं तो हम से पार नहीं पासकते हैं एक इस दौरान थोड़ी थोड़ी मूर्ती भी दिखाई देने लगी तब ही इस्थानिय पुलिस प्रशासन राजस्व और वन विवहाग के बीच समाजस्व की इस्तिती नहीं बनने के कारण अभी पुलिस प्रशासन के युक्त खुदाई पर रोक लगवादी है इस दौरान जिस गाओं में हनुमान जी की प्रत्रमान निकलने का दावा किया जा रहा है वहाँ पूजन पाट का दौर भी शुरू हो चुका है इस दौरान दोर-दोर से लोग देखने के लिए आ रहे हैं कि यहां से हनुमान जी की मुर्ती निकलती है या नहीं अब देखना यह होगा कि कब प्रशाशन इसकी आगे की खुदाई शुरू करवाएगा और संत अनुसार यहां हनुमान जी की मुर्ती अगर निकलेगी तो यह किसी चमतकार से कम नहीं माना जाएगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें